हाय दोस्तों, आज मैं आपको शेयर मार्केट के बारे में बताने जा रहा हूँ। शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने से पहले आपको एक अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना पड़ता है। डीमेट अकाउंट ओपन करने के लिए आप ज़ेरोधा के काइट एप्लीकेशन या एंजल ब्रोकिंग या फिर अप स्टॉक्स जैसे एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। इनमें से किसी भी एक एप्लीकेशन पे आप अपना एक डीमेट अकाउंट ओपन कर लें, उसके बाद आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अपना ज़ेरोधा के काइट एप्लीकेशन पे एक डीमेट अकाउंट बनाया रखा हूँ, तो मैं आपको आप दिखाऊंगा कि कैसे इसमें मैंने इन्वेस्ट किया शेयर मार्केट में और कितना मुनाफा हमने कमाया, कितने फ़ायदा हुआ हमें। आज जो है मार्केट का फर्स्ट डे है 2023 का, 2 जनवरी 2023 है। और आज का जो हम लोग मार्केट वॉच करते हैं, अगर देखेंगे तो पाएंगे कि निफ्टी फिफ्टी अठारह हज़ार एक सौ संतानवे रुपये पर बंद हुआ, जो कि वही अगर निफ्टी बैंक की बात करें तो तैंतालीस हज़ार दो सौ तीन रुपये पे बंद हुआ। अगर हम निफ्टी फिफ्टी की जो प्लस पॉइंट है वो बानवे रुपये गया, वही निफ्टी बैंक जो है दो सौ सोलह रुपया आज प्लस में गया। मार्केट का शुरुआत डे है, फर्स्ट डे है, बहुत अच्छा रिटर्न दिया है और मार्केट ऊपर की ग्रोथ की ओर गया है। तो ये कह सकते हैं कि हम लोग मार्केट आज जो है फर्स्ट डे जो है यहाँ से आप ओवरव्यू कर सकते हो मार्केट को। इस एरो पे आप जब क्लिक करोगे तो आपको मार्केट का ओवरव्यू मिलता रहेगा। और जैसे ही इसमें फर्स्ट जो है एक वॉच लिस्ट है, मैं आपको दिखा दूँ, वॉच लिस्ट है, दूसरा ऑर्डर्स है, तीसरा पोर्टफोलियो है, चौथा टूल्स है और पांचवा आपका अकाउंट का आईडी नंबर वगैरह वहाँ से ओपन पूरी डाटा वहाँ रहती है। वॉच लिस्ट में आप एक वॉच लिस्ट में पचास कंपनियों को ऐड कर सकते हो जिसको आप फ्यूचर में बाय करना चाहते हो या फिर देखना चाहते हो कि किस पोजीशन पे वो है। तो वॉच लिस्ट फर्स्ट में आप चाहो तो बैंकिंग का बना लो, वॉच लिस्ट मिक्स बना लो सेकेंड, या फिर थर्ड में आप फाइनेंस का बना लो, या फोर्थ में ऑटोमोबाइल्स का वगैरह बना लो। तो मैंने मिक्स बना रखा है अभी फ़िलहाल। तो H D F C bank है, कोटक बैंक है, वही वह अगर वॉच लिस्ट टू में बात करें टाइटन है, पी एन बी है, आइडिया है, वही वॉच लिस्ट थर्ड में तो विप्रो है, बजाज फाइनेंस है, वॉच लिस्ट फोर्थ में उषा मार्टिन, आयशा मोटर वगैरह वगैरह इसमें है। तो वॉच लिस्ट फर्स्ट ये हो गया वॉच लिस्ट, जिसमें कि आप बहुत सारी कंपनी को ऐड कर आपको फ्यूचर उसका वैल्यू देख सकते हैं। ये होता है ऑर्डर, जब आप किसी भी शेयर को ख़रीदोगे तो यहाँ पे ऑर्डर लगेंगे, वो आपको एग्जिट हुए कि नहीं ये सब आपको यहाँ पर से पता चलेगा। ये आपको मार्केट लाइव में हम दिखाएंगे। ये है पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो बहुत अच्छा है, यहाँ से भी आप मार्केट को ओवरव्यू कर सकते हो। देखो वही चीज़ है, मार्केट कितना पर बंद हुआ, कितना पे बैंक बंद हुआ। इसमें देखिए सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं अपना प्रॉफिट और लॉस। तो सबसे पहले हमने इन्वेस्ट इसमें कितना किया, सड़सठ हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपये पैंतीस पैसे। वही इसका अगर हम करंट वैल्यू बात करें तो अट्ठासी हज़ार तीन सौ बासठ रुपया पचासी पैसा इसका करंट वैल्यू है। तो total overall profit and loss की बात करें तो बीस हज़ार छः सौ सत्रह रुपया पचास पैसे हमें प्रॉफिट हुए, जो कि बहुत बड़े ह्यूज अमाउंट है।
आपको दिख रहा होगा, मैं इसको फॉल्स नहीं ना एडिटिंग कर सकता हूँ। ये देखिए, तो ये जो है एक अच्छा प्रॉफिट है। अगर हम इसको परसेंटेज में प्रॉफिट के देखें तो 30 परसेंट, मतलब कि आप किसी भी बैंक में रखोगे, मैंने इस पैसे को इन्वेस्ट 2022 में, मतलब 2022 में इन्वेस्ट किया था और 2023 में ये पैसा का वैल्यू इतना रिटर्न है, मतलब कि आप किसी भी मार्केट में किसी भी सेक्टर में आप इतना प्रॉफिट नहीं कमा सकते हो। तो शेयर मार्केट एक फ़ायदे का बिजनेस है अगर आपके पास नॉलेज है तो। जैसे कि देखिए, आपको हम आपको नज़दीक से दिखाएं तो आपको दिख रहा होगा एच डी एफ सी का मैंने दो शेयर खरीद रखा हूँ, टू क्वांटिटी मतलब दो शेयर हमने इसका खरीद रखा हूँ मात्र। अभी इसका जो है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एन पे जो है सोलह सौ अट्ठाईस रुपये पे ये बंद हुआ और इसमें हमने इन्वेस्ट किया उनतीस सौ अट्ठासी रुपये टोटल, और अभी इसका करंट वैल्यू बत्तीस सौ संतावन, मतलब दो सौ उनहत्तर रुपये के लमसम दो सौ सत्तर रुपये इसमें हमें प्रॉफिट है। हिंदुस्तान लीवर हमारे घाटे में गया, नाइन्टी वन रुपये का लॉस है। आईसीआईसी भी हमें दस सौ अंठानवे रुपये का प्रॉफिट टोटल ओवरऑल दिया है। वही आईटीसी की अगर हम बात करें तो आईटीसी में आपको हम दिखा सकें, आईटीसी का जो है तीन सौ बत्तीस रुपये आज का जो बंद वैल्यू है वो है, और वही इन्वेस्ट हमने इसमें कितना किया तो सोलह हज़ार आठ सौ चौंसठ रुपये पैंतीस पैसे हमने इसमें इन्वेस्ट किया। वही इसका करंट वैल्यू अगर हम बात करें तो चौबीस हज़ार छः सौ तेईस रुपये, मतलब कि सतहत्तर सौ उनसठ रुपये पंद्रह पैसे आईटीसी से हमने प्रॉफिट कर चुका हूँ। अभी मैं इसको सेल आउट अगर कल के मार्केट डे में करता हूँ तो हमें सतहत्तर सौ उनसठ रुपये ये हमें प्रॉफिट के रूप में होगा। वही अगर हम बात करें कोटक बैंक की तो नौ शेयर इसका हमने खरीद रखा और बयालीस सौ बयालीस रुपये ये हमें मुनाफा है। महिंद्रा महिंद्रा के दो शेयर है, रिलायंस के, रिलायंस इसका हमने दस शेयर खरीदा है, 2022 में ही खरीदा था और इसका हमने जब इसको इन्वेस्ट किया था तो मात्र इसके हमने दस क्वांटिटी लिए थे और दस क्वांटिटी में में से पैसे जो लगे थे वो उन्नीस हज़ार रुपये और इसका जो करंट वैल्यू है वो आपको हम दिखाएं नज़दीक से तो पच्चीस हज़ार सात सौ इक्यावन रुपया, मतलब टोटल प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो सड़सठ सौ इक्यावन रुपया पचास पैसा का मैं रिलायंस से सिर्फ बेनिफिट हुआ। मुकेश अंबानी की कंपनी है, आप जानते होंगे रिलायंस को। और ये टाटा स्टील का चालीस क्वांटिटी है, मेरे पास ये चालीस क्वांटिटी आपको दिख रहे होंगे। ये इसमें हमने छब्बीस सौ उनचालीस रुपये इन्वेस्ट किया था और ये करंट वैल्यू इसका सैंतालीस सौ सत्तर रुपये, मतलब इक्कीस सौ इकतीस रुपये, मतलब इसमें पैसे तो डबल होने वाले हैं। थोड़े से पैसे और रखूँगा तो ये पैसे हमारे डबल हो जाएंगे। और फिर उसके बाद हमारे विप्रो का है जो कि नौस में है। अगर आज की टोटल मार्केट का डे एंड प्रॉफिट लॉस की बात करें तो आपको हम नज़दीक से दिखाएं तो आज का जो डे और प्रॉफिट लॉस है इसमें आपको हम दिखा सकते हैं तो सात सौ तीन रुपये पचहत्तर पैसे आज सिर्फ हमें टोटल प्रॉफिट एंड लॉस हुए, मतलब साल के फर्स्ट डे मतलब इतना अच्छा मुनाफा इमेजिन कर सकते हो आप। ये हमारा जो है प्रॉफिट है। टोटल प्रॉफिट हमने 2022 में सड़सठ हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपये इन्वेस्ट किया। अभी जो इसका करंट वैल्यू है अट्ठासी हज़ार तीन सौ बासठ रुपया, मतलब कि बीस हज़ार छः सौ सत्रह रुपये हमने इसमें से कमाया है। तो ये।